है दुनिया में कौन और तुमसा, क्यों करते हो किसी से तुलना अपनी। नमस्कार, जय हिंद साथियों। मेरे रीट के जो साथी मित्र हैं इस भ्रम में, इस कंफ्यूज में पड़े हुए हैं। कई विद्वान साथीगण बताते हैं कि रीट के जो पाठ्यक्रम है, रीट की जो किताबें हैं, इस टाइम टेबल के अनुसार पढ़ो। कोई विद्वान बताते हैं कि इस टाइम टेबल के अनुसार पढ़ो। वो सब अपने अपने हिसाब से बताते हैं, लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूँगा, आपको खुद भी इस बात को मानते होंगे कि इस बात में सच्चाई है। कोई कोई सा ही टाइम टेबल फॉलो करने लग गया, किसी कहने से कोई कौन सा ही करने लग गया, लेकिन वास्तविकता यह है कि आप जिस समय जिस विषय को पढ़ते हुए अच्छा महसूस कर रहे हैं, उस समय आपको उस विषय को पढ़ते हुए मज़ा आ रहा है, आनंद आ रहा है, अच्छे से मन लग रहा है। तो मैं फिर कहूँगा, किसी और के बताए हुए टाइम टेबल को फॉलो करने की बजाय जिस समय जिस विषय को पढ़ते हुए आपको इंटरेस्ट आ रहा है, आप उसी वक्त उसी विषय को पढ़ें। कई साथी बोल रहे हैं कि सुबह मनोविज्ञान को पढ़ लो, कहीं बोल रहे हैं सब्जेक्ट को पढ़ लो सुबह, तो फिर वो उसको उस हिसाब से पढ़ने लग जाए। फिर एक दो दिन बाद में लगता है नहीं यार मेरे वाला ही ठीक था मामला। तो इस तरीके के चक्कर में ना पड़ें आप। बस खोपड़ी में एक बात ज़रूर रखें कि आठ नौ घंटे है जो नियमित निकालने हैं, जिनमें से तीन घंटे सब्जेक्ट हो सकता है, दो घंटे मनोविज्ञान हो सकती है, एक एक घंटे अपना शिक्षण, ये हिंदी शिक्षण हो गया, और एक घंटे संस्कृत शिक्षण और एक घंटे शिक्षण विधियाँ, कुल मिलाकर आठ नौ घंटे निकालने होते हैं। वो आपको जिस समय मामला सेट हो आपकी खोपड़ी में, आपको जिस समय जो सब्जेक्ट पढ़ने में इंटरेस्ट हो उस समय पढ़िए। तो व्यर्थ में time table, reet time table, reet management कैसे करें, इस चक्कर के वीडियो देखकर अपनी खोपड़ी को इधर उधर ना करें। और आपको जो अच्छा लगता है, जैसे जिस तरीके से पढ़ना, आप उस तरीके से पढ़िए। हाँ, एक बात ज़रूर है, लेटे लेटे पढ़ने के बजाय बैठ कर पढ़ेंगे ठीक रहेगा। टेबल वेबल नहीं है तो बिस्तर पर बैठ जाइए, पालती मार के बैठ जाइए। सामने मारवाड़ी में तो आपा क्या के बाजोट रख लियो, सामने पाटो रख लियो, भी पाटा के ऊपर किताब रख कर फिर भी यहाँ पढ़ लियो। दो तीन तकिया मेल लियो, तकिया ही नहीं तो दो तीन बिस्तर है जगह मेल रहा आपने भी के ऊपर किताब रख कर पढ़ लो। तो कोई ज़रूरी कोनी के टेबल हुए जना ही काम चला अपना। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बात अच्छे से समझ आ गई होगी। जो आपको अच्छा लगता है, जिस सब्जेक्ट को जिस समय पढ़ना, बस आप उसी समय पढ़िए। कंफ्यूज ना होइए, भ्रम में ना पड़े। उम्मीद करता हूँ मेरी बात ये आपको अच्छी लगी। इस बात से आप भी अवगत है पहले से ही, लेकिन कोई कह देता है ना तो फिर हम उस बात को मानने लग जाते हैं। तो इस बात को मान लें, जिस समय जो सब्जेक्ट आपको ठीक लग रहा है उसी समय पढ़ते रहें। लाइक कर दें वीडियो को, शेयर कर दें और कमेंट करके बताएं कि आप मेरी बात से सहमत हैं या नहीं। जय हिंद, फिर मिलता हूँ किसी और वीडियो।